रात का अंधा। एक बूढ़ी औरत थी। उसका एक ही बेटा था। रात के वक्त वह अंधा हो जाता था, यानी दिखाई नहीं देता था। बूढ़ी औरत ने किसी तरह गोलमाल करके एक रिश्ता ढूंढा, उसकी शादी रचाई और लड़की बहुत सुंदर थी। उसके मायके वाले भी अच्छे लोग थे। मगर बूढ़ी औरत इतनी चतुर थी कि बहू या उसके परिवार वालों के आगे उसने यह रहस्य बनाकर रखा कि लड़का रात के समय अंधा हो जाता है। यानी उसको दिखाई नहीं देता। मगर यह सच कब तक छिपाकर रखा जा सकता था। शादी के बाद पहला त्योहार दिवाली आई। परंपरा के अनुसार लड़की के घर से न्योता आया। अब बूढ़ी औरत को चिंता हुई, जाना तो था ही। उसने बेटे को सावधान करते हुए कहा, तुम बहुत सावधान रहना। रात को तुम्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता और यह बात बहू के घर वाले नहीं जानते। तुम ऐसा करना कि रात को बाहर नहीं निकलना, कहीं इधर उधर नहीं घूमना, दिन रहते यात्रा करना। दूसरा यह है कि वहाँ एक ही दिन रहकर लौट आना। अपनी माँ के कहे अनुसार वह दिन रहते ससुराल पहुँचने के लिए बहुत तेजी से चल पड़ा। मगर कितनी भी कोशिश करने पर भी अंधेरा होने से पहले वह वहाँ पर पहुँच नहीं सका। उसकी नजर धुंधली हो गई। माँ की चेतावनी याद कर वह एक जगह बैठ गया। उसके साथ किस्मत का खेला था। वह अनजाने में अपनी ससुराल के सामने के कूड़े के ढेर पर बैठ गया। वह वहाँ बैठा रहा और उसकी माँ सासू माँ कूड़ा फेंकने वहाँ आई। अंधेरा था, इसलिए उसने दामाद को नहीं देखा। उसने कूड़ा उसके सिर पर फेंका। दामाद बेचैन होकर उठा तो सासू माँ ने उसे पहचाना कि यह कोई और नहीं मेरे दामाद जी हैं। जो होना था वह हो चुका, अब उसे पछताना ही था। उसने बहुत मंसूबे बना रखे थे। दामाद पहली बार घर आ रहा है तो उसकी बहुत ही अच्छी आवभगत करेगी, धूमधाम से त्योहार मनाएगी, रिश्तेदार और पड़ोसियों के आगे उसका सत्कार करेगी। मगर ओह, यह क्या हो गया। उसको रोना आ गया। शर्म के मारे वह तेजी से घर के अंदर भाग गई। सड़क पर उसका बारह साल का बेटा भैंस को भगाता हुआ घर लौट रहा था। उसको देखते ही उसने कहा, बेटा तुम्हारे जीजा जी आए हैं, मगर पता नहीं क्यों वे हमारे घर के कूड़े वाले ढेर के पास बैठ गए हैं। बैठ गए हैं। मैं उन्हें वहाँ बैठे देख नहीं पाई, उनके ऊपर कूड़ा फेंक दिया। उन्हें मुझ पर गुस्सा आया होगा। तुम्हें वे बहुत चाहते हैं, तुम भी उन्हें बहुत चाहते हो ना? उन्हें घर के अंदर बुला लाओ। लड़का जीजा जी पुकारते हुए उसकी तरफ भागा। जमाई के पास जाकर कहा, जीजा जी आइए ना घर के अंदर, यहाँ पर क्यों बैठे हैं? उसने उसका हाथ पकड़ा। रात का अंधा होने के बावजूद जमाई बहुत होशियार था। उसने जवाब दिया, मैं यहाँ कूड़े पर इसलिए बैठा हूँ कि जानूँ तो कि इसमें।
से कितनी गाड़ी खाद निकलेगा। फिर मानो प्रेम से एक किशोर बालक के कंधों पर हाथ रखकर वह आगे बढ़ा। भैंस ने उसे घूरकर देखा। उसे धक्का मारने आई तो तेज आवाज़ सुनकर उसने थोड़ा सा पीछे हटकर पूछा, यह क्या है? लड़के ने जवाब दिया, यह हमारी भैंस है। मैं उसे चराने ले गया था। उसको तो अपना दोष छिपाना था। कहा, उफ़, यह भैंस बहुत बड़ी है। फिर वह भैंस की पूंछ पकड़कर आगे बढ़ा। इस तरह आगे बढ़ने पर धान के भंडार के पास आई। उन दिनों अनाज को जमीन में गड्ढा खोदकर खत्ती बनाकर उसमें जमा किया जाता था। वह अंधा उस गड्ढे में गिर पड़ा। लड़के ने घबराकर पूछा, हाय जीजाजी, क्या हो गया? क्या आपको ढंग से दिखाई नहीं देता? जवाब में दामाद ने कहा, ऐसी कोई बात नहीं, मैं सिर्फ यह जानना चाहता था कि यह अनाज का भंडार कितना गहरा है। मैं भी इसी तरह का अनाज जमा करने वाला एक भंडार खुदवाने वाला हूँ। कोई बात नहीं, तुम अब मुझे हाथ का सहारा दो, मैं ऊपर आता हूँ। यह कहकर इस बार भी अपने प्राकृतिक दोष को उसने छिपा लिया। दीवार का सहारा लेकर वह आगे बढ़ा। लड़के ने फिर पूछा, जीजा जी, आप दीवार का सहारा लेकर क्यों आगे बढ़ रहे हो? क्या आपकी नज़र ठीक नहीं है? जवाब में उसने कहा, तुम यह क्या कह रहे हो? मैं तो सिर्फ तुम्हारे घर की दीवार की लंबाई नाप रहा हूँ। घर के दरवाजे पर एक भेड़ खड़ा था। वह उससे टकराकर गिर पड़ा। तब भेड़ ने अपने सींगों से उसे भोंका। लड़के ने भेड़ को एक चांटा दिया और जीजाजी को सहारा देकर उठाया। फिर पूछा, जीजाजी, आपने भेड़ को नहीं देखा क्या? क्यों? नहीं नहीं, तुम समझो मेरी बात। उसका आकार देखकर मुझे उससे टकराने का मन हुआ, मगर देखो मुझे तो उसने भोंक दिया। जमाई ने कहा। अंधेरा गहरा हुआ। रात हुई। सब लोग खाना खाने बैठ गए। सामने पटिए पर थाली रखी थी। त्योहार के अवसर का बढ़िया भोजन था। तो सासू माँ स्वयं परोसने आईं और विशेष मौके पर महिलाएं खूब सज-धज कर काम करती हैं। सासू जी नूपुर और चूड़ियाँ पहनकर परोस रही थीं। चूड़ियों की खनखनाहट से जमाई साहब ने समझा कि भेड़ दोबारा आया है। वह डर गया। घबराहट में आवाज़ सुनकर उस तरफ अपनी प्लेट उठाकर फेंक दी। वह प्लेट सास के पाँव पर लगी। वह घबराकर रसोई की तरफ भागी। सासू को लगा कि जमाई गुस्से में उससे बदला ले रहा है। एक तो यह थी कि उसके सिर पर कूड़ा डाल दिया था और दूसरी वजह कि बेटी को परोसने भेजना था।
फिर बेटी ने खुद उसे खाना परोसा। खाना को खाने के बाद पति पत्नी दोनों कमरे में लेटे। बाकी लोग नीचे बाहर के बरामदे में लेटे थे। ऐसा हुआ कि आधी रात को उसे लघुशंका करने का मन हुआ। अंधेरे में लड़खड़ाते हुए दीवार का सहारा लेकर किसी तरह पीछे की ओर तक गया। लौटते हुए उसे मकान का दरवाज़ा नहीं दिखा। भटककर वह उस जगह पर पहुँचा जहाँ पर सासू जी सो रही थी। यह सोचकर कि वह अपनी पत्नी है। उसने सासू माँ के पाँव छू दिए। अंधेरे में सासू माँ ने समझा कि कोई चोर है। उसने चिल्लाकर पूछा, कौन हो? उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। मैं हूँ, मैं, उसका जवाब था। सासू माँ ने पूछा, आप हैं? आधी रात में आप यहाँ पर क्यों आए हैं? उसने कहा, मैंने खाने की थाली आपके पैर के ऊपर फेंक दी थी। मैं आपसे क्षमा मांगने आया हूँ। मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दीजिए। जमाई की बात सुनकर सासू माँ बहुत बेचैन हो गई। कहने लगी, कोई बात नहीं, आप अब अपने कमरे में जाकर सो जाइए। उधर आधी रात में इस शोर को सुनकर उसकी पत्नी को समझ में नहीं आया कि बाहर क्या हो रहा है। उसे सिर्फ यह पता था कि उसका पति लघुशंका करने गया हुआ है। उसने सोचा, माफ़ी तो सुबह भी मांगी जा सकती है। आधी रात में इन लोगों की आवाज़ सुनकर पड़ोसियों को कुछ गलतफहमी न हो जाए, यह उचित नहीं रहेगा। वह बाहर आकर मामले को सुबह निपटाने के लिए कहकर पति का हाथ थामकर अंदर ले आई। रात बीती, सुबह हुई। जमाई उठकर अपने गाँव जाने की तैयारी में लग गया और कहने लगा, मैं बहुत व्यस्त हूँ, बहुत काम है, मुझे जाने दो। इस तरह अपनी बीवी को मनाकर सास ससुर से कहकर अपने घर के लिए निकल पड़ा। किसी को भी पता नहीं चल सका कि वह रात का अंधा है। अपने इस कुशल व्यवहार पर खुशी मनाते हुए वह भी अपने गाँव की ओर लौट आया। अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और पूरा कहानी सुनने के लिए धन्यवाद।